स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का study service online coaching academy Shimla में। जैसा कि आप सभी को पता है, हमने नई सीरीज़ जो है वो स्टार्ट की है आप सबके लिए, आपके अपकमिंग एग्ज़ाम के लिए, जिसमें आज हमारे पास जो है वो general awareness and environmental studies के जो है वो टॉप थर्टी क्वेश्चन जो है वो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। तो चलिए आज के इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, केसर सागा किसका धार्मिक जो है वो धर्म ग्रंथ है? Kesar Saga is a holy book of Japan, Iraq, Tibet या फिर Afghanistan. Option number C Tibet की एक ये क्या है, ऑफिशियल बुक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास, भोपाल गैस ट्रेजेडी जो है वो कब हुई थी? तो भोपाल गैस ट्रेजेडी हमारी 2 दिसंबर 1984। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नीला ग्रह किसे कहा जाता है? तो पृथ्वी को जो है वो नीला ग्रह कहा जाता है, सभी को पता है। नेक्स्ट देखिए, the most abundant gas in the atmosphere, तो नाइट्रोजन जो है वो 78% के साथ मोस्ट अबंडेंट गैस है आपकी एटमॉस्फेयर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 35 है, which colour is use to make a green colour in graph. तो कौन सा कलर का हम जो है वो यूज़ करते हैं किसके अंदर? हरा कलर जो है वो किन रंगों का मिश्रण है? तो option number B blue and yellow. Next देखिए, which organisation add Great Himalayan National Park to the list of world heritage. तो यूनेस्को हमने बार बार जो है वो पढ़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थर्टी सेवन क्वेश्चन है, the lake of floating island, तो पराशर। नेक्स्ट देखिए, यूएनओ कब जो है वो एस्टेब्लिश हुआ था? Twenty fourth October nineteen forty five. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इसमें आपने मिलान करने हैं और बताना है, तो असम से आपका हो जाएगा काजीरंगा नेशनल पार्क, उत्तराखंड से आ जाएगा जिम कॉर्बेट और गुजरात से आ जाएगा मानस। तो ऑप्शन नंबर आपका इसमें जो है वो सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, where is the food of seed store until the plant is not formed. तो पौधा न बनने तक बीज का भोजन कहाँ जो है वो संचित होता है? तो बीज पात्र, ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर था इसमें। नेक्स्ट देखिए, विश्व में सबसे अधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तो मानसी राम जो है वो आपके पास option number C Meghalaya. Next question आता है, मानचित्र में पानी को दर्शाने के लिए किस रंग का जो है वो प्रयोग किया जाता है? नीले रंग का। Which of the following first Indian women to claim the Mount Everest? सभी को पता है बछेंद्री पाल। नेक्स्ट देखिए, अर्थ सरफेस के ऊपर जो है वो कितना एरिया जो है वो वाटर ने कवर किया है? तो थ्री फोर्थ। नेक्स्ट देखिए, सबसे बड़ा रेगिस्तान कौन सा है? तो सहारा रेगिस्तान। नेक्स्ट देखिए, कौन सा जीव जो है वो स्वाद का पता अपनी टांगों से लगाता है? तो यहाँ से आप बोलेंगे तितली, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट देखिए, बांधों का आधुनिक मंदिर किसने भारत को कहा था? बांधों को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा था? तो जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट देखिए, सुंदरलाल बहुगुणा ने कौन सा जो है वो मूवमेंट स्टार्ट किया था इनमें से? तो चिपको आंदोलन। कॉफ़ी का उत्पादक देश सभी को पता है, ब्राज़ील। क्षेत्रफल के आधार पे भारत जो है वो विश्व में कौन सा स्थान है? तो सेवन्थ पोजीशन है। नेक्स्ट देखिए, मलेरिया की दवाई बनाने के लिए पेड़ की छाल जो है वो बनाई जाती है, सिनकोना। विश्व का सबसे ऊंचे गांव का नाम बताइए, तो किब्बर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सोमन रावत को कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? अर्जुन पुरस्कार और परशुराम पुरस्कार दोनों से। नेक्स्ट देखिए, हिमाचल प्रदेश जिला कांगड़ा में भूकंप कब आया था? तो 4 अप्रैल 1905। गुरु नानक जी का जन्म स्थान कौन सा है? तो तलवंडी, ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट आता है, जंगल बुक के लेखक कौन है? तो Rudyard Kipling, option number A. पृथ्वी एक घंटे में अपने अक्ष पे कितना घूमती है? तो 15 डिग्री का कोण जो है वो बनाती है। इसके बाद भाखड़ा बांध की ऊंचाई कितनी है? तो भाखड़ा बांध की जो ऊंचाई है आपकी 226 मीटर। नेक्स्ट देखिए, दुनिया का सबसे नमकीन सागर कौन सा है? तो दुनिया का सबसे नमकीन सागर आता है आपका डेड सी, मृत सागर। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद की प्रार्थनाओं को डैश के नाम से जाना जाता है। तो ऋग्वेद की प्रार्थनाओं को हम सूक्त के नाम से भी जानते हैं। तो I hope आप सभी ने वीडियो को एंड तक जरूर देखा होगा और साथ में वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और फर्स्ट टाइम चैनल को विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें साथ में। इसी तरह आप सभी के लिए डेली जो है वो मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रीवियस ईयर लेकर आएंगे। Thank you so much. मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।